दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Monty Jan Seva Kendra में। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे Gujarat High Court भर्ती के दो हज़ार चौबीस के ऑनलाइन फॉर्म के भर्ती के बारे में। अगर आप गुजरात का हाई कोर्ट का फॉर्म भरना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा वॉच करना है। कौन कौन सी पोस्ट आपकी निकाली गई है इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो आप बिना स्किप करे वीडियो को पूरा वॉच करिए, जब भी आपको पता चल पाएगा। अगर आप पूरा वीडियो नहीं देख पाओगे तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आ पाएगा। तो आपसे यही विनती है कि आप पूरा वीडियो देखिए, जब भी आपको समझ में आ पाएगा। अभी स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, जिससे आने वाले वीडियो मिल सके और ज़्यादा से ज़्यादा अपने भाई को सपोर्ट दिखाइए। सबसे पहले आपको क्या करना है, आ, इसका लिंक मैं वीडियो के नीचे डाल दूँगा। वीडियो के नीचे Gujarat High Court बारह पोस्ट ऑनलाइन फॉर्म दो हज़ार चौबीस आप देख सकते हैं। टोटल पोस्ट जो आपकी निकाली गई है इसमें आपकी तेरह सौ अट्ठारह पोस्ट आपकी निकाली गई है। बाईस मई से फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। पंद्रह जून लास्ट डेट रखी गई है आपकी। एडमिट कार्ड वगैरह की अभी डेट नहीं दी है आपकी। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपके general O B C D S post wise notification. Payment आप debit card, credit card, net banking से काट सकते हैं। मिनिमम आपकी अट्ठारह ईयर है और मैक्सिमम आपकी चालीस ईयर दी हुई है दोस्तों। हाई स्कूल से भी आपकी, इंटर से भी है, ग्रेजुएशन से, degree, diploma, M B A, post wise यहाँ पे क्वालिफिकेशन के हिसाब से दी हुई है। गुजरात स्टेनो ग्रेड की तीन सौ सात पोस्ट है, प्रोसेस सर्वर की तो दो सौ दस, गुजरात स्टेनो की दो सौ चौदह, गुजरात मैनेजर की इक्कीस और गुजरात अटेंडेंस की दो सौ आठ, ड्राइवर की चौंतीस है, कंप्यूटर ऑपरेटर की एक सौ अड़तालीस, डिप्टी सिलेक्शन ऑफिसर की एक सौ बाईस, इंजीनियर स्टेनो की चौवन वैकेंसी है। टोटल तेरह सौ अट्ठारह पोस्ट निकाली गई है। अप्लाई ऑनलाइन करने के लिए यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे और यहाँ पे आप आ जाओगे। अब आपको रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन है, इस पर आप क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। आप आपको नीचे आना है स्क्रॉल करते हुए, यहाँ पे आप टिक कर देगा I agree, उसके बाद सबमिट कर देगा आप। फिर आपको कुछ नहीं करना, इनमें से एक आईडी आप सेलेक्ट करेंगे, जो भी आप आधार कार्ड, पहचान पत्र या वोटर आईडी जो भी आप देना चाहते हैं, इनमें से आप एक चीज़ दे सकते हैं। तो मैं पहचान पत्र अपना यहाँ पे पैन कार्ड नंबर डालने वाला दोस्तों, जो आपको ठीक लगा वो आप डाल सकते हैं। उसके बाद क्लिक here to proceed पर आप क्लिक कर देंगे, आपका फॉर्म लॉगिन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे सबसे पहले नाम डालना है, दसवीं की मार्कशीट में देख के पिताजी का नाम आपको डालना पड़ेगा, जो भी आपके पिताजी का नाम है। उसके बाद माताजी का नाम आपको डालना पड़ेगा। उसके बाद आपका जेंडर मेल है फीमेल है। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, वो आप फिल करेंगे। उसके बाद आपका इंडियन है या अदर है वो आप सेलेक्ट करिए। ईमेल आईडी आपको डालना है, दोबारा से ईमेल आईडी डालना है, मोबाइल नंबर डालना है, मोबाइल नंबर डालना है। दूसरा नंबर है अल्टरनेट तो डाल सकते हैं, नहीं है तो छोड़ दीजिए। उसके बाद आईडी आपको इनमें से एक आईडी देनी है, जैसे कि मैं पैन कार्ड दे देता हूँ और ये वाला नंबर मैं कॉपी करके डाल देता हूँ आई। फ़िलहाल ये सैम्पल के तौर पे मैं अभी डाल के दिखा रहा हूँ, तो आप वही डालना जो भी है आपका। उसके बाद एड्रेस आपको डाल देना है, एड्रेस, सब लोकेशन, लोकेशन कंट्री आपका क्या है, स्टेट आपका कौन सा है, डिस्ट्रिक्ट आपका क्या रहेगा वो आप फिल कर देंगे। उसके बाद पिन कोड डाल देना है, अगर आपका दोनों एड्रेस सेम है तो यहाँ पे टिक करके एक सा एड्रेस दोनों में डाल सकते हैं। उसके बाद एक पासवर्ड आप अपनी तरफ से बना लेंगे, नाम का बड़ा अक्षर बाकी स्मॉल और एट the rate लगा के उसके बाद कोई भी नंबर आप रख सकते हैं। इस तरह से एक पासवर्ड अपनी तरफ से आप बना दे सक बना के इसके बाद यहाँ पे आपको जो है ये पिन आपको डालना है, यहाँ पे I agree करना है, उसके बाद सबमिट कर देना है चेक करने के बाद। अब दोस्तों आप डिटेल एक बार चेक कर लेंगे, अगर आपको लगेगा सब कुछ ठीक है तो आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे सब पे टिक कर देना है, नाम, फादर का नाम, मदर का date of birth, mobile number, email I D और I agree पे, और उसका submit and send O T P पे क्लिक कर देंगे आप। उसके बाद आप देख सकते हैं ईमेल आईडी पे और मोबाइल नंबर पे आपका ओ टी पी आ जाएगा, उन दोनों का ओ टी पी डाल देना है। तो मोबाइल का मेरे पास ओ टी पी आ चुका है और मैं ईमेल आईडी का डाल देता हूँ, ये कैप्चा डाल देगा, उसके बाद सबमिट कर देना है। उसके बाद दोस्तों रजिस्ट्रेशन आपका सक्सेसफुल आ जाएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है आ चुका है you have successful registration. आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है जो आपको रजिस्टर ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर पर आपको प्राप्त होएगा रजिस्ट्रेशन होने के बाद। उसका जो पासवर्ड आपने बनाया था वो डालना है, कैप्चर मिलेगा, उसके बाद सबमिट पर आप क्लिक कर देंगे, आगे बढ़ेंगे। उसके बाद दोस्तों पोर्टल में आप लॉगिन हो जाओगे। यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन कंप्लीट दिखा रहा है, बट यहाँ पे एप्लीकेशन इनकम्प्लीट और स्टेटस पेमेंट स्टेटस भी इनकम्प्लीट है। तो आपको कंप्लीट करने के लिए नीचे कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
दोस्तों, आपके सामने आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, माताजी का नाम, डेट ऑफ बर्थ, ये सारी चीज़ आपकी आ जाएगी भरी हुई। अब आपसे पूछा जा रहा है कि are you resident of Gujarat state domicile. अगर आपके पास गुजरात का सर्टिफिकेट है, डोमिसाइल है, तो आप इस ऑप्शन को यस कर सकते हैं, नहीं तो नो करना है। उसके बाद जेंडर आप मेल करेंगे। उसके बाद आपसे मैरिड स्टेटस, मैरिड है, इन मैरिड है, सिंगल है, वो आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपका जनरल में यहाँ पर ऑलरेडी काउंटिंग हो जाएगा, जैसे आप इसे यस नो करते हो। उसके बाद यहाँ पे भी आपको नो रहने देना है। उसके बाद नीचे आना है, एम्प्लॉयड है तो यस करिए, नहीं तो नो। उसके बाद एक्स सर्विस मैन है तो यस करिए, इस वाले को भी, नहीं तो नो करना है। उसके बाद यहाँ पे पूछा जा रहा है लैंग्वेज, तो तीन लैंग्वेज आप अपना दे सकते हैं, जो भी आपको पढ़ना लिखना बोलना आता है वो आप डाल सकते हैं। मेरे पास गुजरात भाषा का ज्ञान नहीं है तो मैं छोड़ दूँगा गुजरात। और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर मैंने हिंदी और इंग्लिश डाल दिया। उसके बाद कैप्चर डाल दिया, सेव एंड कंटिन्यू पर डाल देंगे। उसके बाद डाटा आपका सेव हो जाएगा, ओके कर देंगे आप। एड्रेस आपका आ जाएगा, अगर एड्रेस में कोई चेंजिंग करनी है तो कर सकते हैं, नहीं करनी है तो छोड़ दीजिए। उसके बाद आपको कर देना है सेव एंड नेक्स्ट। उसके बाद आपका डाटा ये भी सेव हो जाएगा। आगे का प्रोसेस आपको दिखाने वाला। क्वालिफिकेशन आपका दसवीं देख सकते हैं, दसवीं की आ चुकी है, दसवीं में फिल करूँगा। यहाँ पर बोर्ड का नाम आपको फिल कर देना है, जो भी बोर्ड का नाम है। उसके बाद डेट ऑफ पासिंग आपकी क्या है वो आप फिल कर देंगे। उसके बाद स्कूल का नाम आपको फिल कर देना है, जो भी आपका हाई स्कूल का रोल, मतलब जहाँ से हाई स्कूल पास किया उसका हाई स्कूल का नाम डाल देना है। रोल नंबर आप फिल कर देंगे हाई स्कूल का जो भी है। उसके बाद रिजल्ट अब मैं आपका डाल देंगे, परसेंटेज है सी जी पे है वो आप सेलेक्ट करेंगे। टोटल नंबर आपको डालने हैं और टोटल नंबर में से आपको कितने प्राप्त हुए हैं वो आप फिल कर देंगे यहाँ पे। उसके बाद परसेंटेज आ जाएगी आपकी। अब आपसे पूछा जा रहा है कि बारहवीं की डिटेल देना चाहोगे या ग्रेजुएशन की या पोस्ट ग्रेजुएशन या एडिशनल डिटेल्स। तो यहाँ पे मैं बारहवीं की देना चाहता हूँ, अगर नहीं देनी है इनमें से आप छोड़ भी सकते हैं। तो दोस्तों मैंने इंटर की डिटेल भी डाल दी है, यहाँ पे इंटर पे आप टिक कर देंगे। सबसे पहले इंटर आप सेलेक्ट करोगे, उसके बाद बोर्ड का नाम, डेट ऑफ पासिंग आपकी क्या है और स्कूल का नाम कहाँ से किया है आपने हाई स्कूल पास। और उसके बाद आएगा आपका रोल नंबर, रोल नंबर कितने डालने हैं वो आप फिल कर देंगे रोल नंबर डालने का। उसके बाद आपसे पूछा जा रहा है मैरिड स्टेटस, मैरिड क्या है। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों मेरे टोटल नंबर पाँच सौ, पाँच सौ में से तीन सौ साठ नंबर आए, तो ये परसेंटेज आ चुकी है। अगर आपके पास ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन है तो उसकी डिटेल भी आप फिल कर दीजिए, इस तरह से नहीं है तो छोड़ देंगे। उसके बाद कैप्चर डाल देंगे।
सेव एंड कंटिन्यू कर देंगे। उसके बाद दोस्तों एड्रेस आपका आ जाएगा। एक बार आप डिटेल एड्रेस को वेरीफाई कर लेंगे अच्छे से। अगर आपको लगेगा तो नीचे आना है और सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट पेज आएगा आपका वर्क एक्सपीरियंस का। अगर आपके पास कोई वर्क एक्सपीरियंस है तो यस करिए, नहीं तो नो। कैप्चर आप फिल कर देंगे जो भी आपका एड्रेस है, ये कैप्चर है। उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। ये भी डाटा आपका सेव हो जाएगा। अभी मेरा कैप्चर गलत हो चुका है तो कैप्चर मैं दोबारा डाल देता हूँ। उसके बाद डाटा सेव हो जाएगा। उसके बाद ये अगर आपके आपके नाम पे कोई एफ I R वगैरह चल रही है तो यस कर सकते हैं, नहीं तो नो करना है। कैप्चर आप फिल कर देंगे और कैप्चर फिल करने के बाद ये आप सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। उसके बाद अगला ऑप्शन आएगा, यहाँ पे पूछा जा रहा है apply for apply post for, तो यहाँ पे आप डायरेक्ट कोर्ट पोस्ट के लिए अप्लाई करोगे या हाई कोर्ट के लिए अप्लाई करोगे, वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद कैप्चर डाल देंगे और I agree करेंगे और एक बार चेक कर लेंगे, बाद ही सेव एंड नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे मैंने हाई कोर्ट पोस्ट पे क्लिक किया तो यहाँ पे नीचे मेरी सारी पोस्ट आ चुके हैं जो भी मेरी निकल रही है। तो इनमें से जो भी आपको ठीक लगे वो आप भर सकते हैं। उसके बाद ये कैप्चर डालना है, कैप्चर आप फिल कर देंगे और उसके बाद नीचे आएगा और I agree कर देंगे। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे जैसे मैंने हाई कोर्ट में यहाँ पे प्रीफरेंस मैंने कोर्ट अटेंडेंस की दिया है। अगर आपको दूसरी पोस्ट करना है तो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट पोस्ट भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। ये तीन पोस्ट आपकी दी हुई है, तो दोनों दोनों को प्रीफरेंस आप एक साथ रख सकते हैं। अगर एक ही रखना है तो एक ही आप रख सकते हैं। उसके बाद कैप्चर डाल दीजिए, I agree करेगा, सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। उसके बाद आएगा आपका फ़ोटो और सिग्नेचर के लिए। फ़ोटो आपका दस से लेकर दो सौ के बी के बीच, सिग्नेचर आपका दस से तीस के बी के बीच। तो फ़ोटो सिग्नेचर करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू करेगा, आगे बढ़ेगा। उसके बाद दोस्तों प्रिंट का प्रीव्यू आ जाएगा। एक बार डिटेल आप अच्छे से चेक कर लेंगे, वेरीफाई कर लेंगे। अगर आपको लगेगा सब कुछ ठीक है तो आपको कुछ नहीं करना, नीचे फाइनल सबमिट का ऑप्शन मिलता है, फाइनल सबमिट कर दीजिए। अगर आपको लगेगा कोई गलती है तो आप अपना बैक जाके फॉर्म को सुधार सकते हैं, नहीं तो आपको फाइनल सबमिट करना पड़ेगा। फाइनल सबमिट करने के बाद इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर सब पे टिक कर देना है एक बारी बारी से करके।